Hello guys, welcome to our YouTube channel. Uh, this is the second part of the question question paper solution of HTET TGT Science 2020. 2020 का जो HTET TGT Science का क्वेश्चन पेपर था जो हम सोल्व कर रहे थे, इस सेकंड पार्ट है। इस वीडियो में हम फोर्टी, 142 क्वेश्चन से 150 क्वेश्चन तक डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन 91 से 141 क्वेश्चन तक हमने पार्ट वन में डिस्कस कर लिए हैं। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके चेकआउट कर लीजिएगा। Now two springs A and B whose force constant K A and two K B equal relation दे रखा है, are stretched by applying a force of equal magnitude at four ends if the energy stored in the A is capital E and that in the B। तो इसका आंसर होगा टू ई, जो कि हम सोल्व कर चुके हैं प्रीवियस वीडियो में। Now our question number 142, which of the following is not a common component of photochemical smog? जो फोटोकेमिकल स्मोक है इन ऑप्शंस में से कोई एक ऐसा है जो उसका कंपोनेंट नहीं है, ठीक है, जिसकी वजह से वो फोटोकेमिकल स्मोक नहीं बनता, ठीक है। सो ये एनवायरमेंटल केमिस्ट्री का क्वेश्चन है क्लास 11। फर्स्ट पर ऑक्सी एसिटाइल नाइट्रेट, ये तो है component. Ozone, this is also a component. Nitric oxide, this is also a component. But chlorofluorocarbon CFC, it is not a component of uh, photochemical smoke. So correct option is option number 4. Now next question 143, which of the following pair has the same bond order? इनमें से किस पेयर का बॉन्ड ऑर्डर सेम है? सबको पता है N2 के अंदर बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है, तीन होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है। N2 के अंदर बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है, थ्री। तो इसके अंदर तो तीन है, बट सी एल टू के अंदर तो एक ही है। जो क्लोरीन और जो दूसरा एटम होगा क्लोरीन का, यानी कि सी एल टू मोलिक्यूल के अंदर बॉन्ड ऑर्डर कितना है, वन। तो ये option is, this option does not have same bond order, ठीक है। Next O two O two two positive and F two, again this does not have same bond order, इसके अंदर दो, इसके अंदर एक होता है। Next option number four, O two यहाँ डबल बॉन्ड है और एन टू के अंदर अभी भी देखा ट्रिपल बॉन्ड है। ओ टू के अंदर कितना बॉन्ड ऑर्डर है, टू। ओ टू के अंदर जो बॉन्ड ऑर्डर है वो कितना है, टू, ठीक है। इस तरीके से ओ टू मॉलिक्यूल एग्जिस्ट करता है। तो ये दो लोन पेयर एग्जिस्ट करते हैं ओ टू के मॉलिक्यूल के ऊपर और दो बॉन्ड पेयर इस तरीके से, ठीक है। इसका ऑक्टेट पूरा है, ओ टू के अंदर डबल बॉन्ड और एन टू के अंदर triple bond. So this is not a correct option. Now सिर्फ एक ही बचा option number three, N O positive and C O.
इस मुल्क इन दोनों के अंदर बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है? 3। So right answer for this question 143 is NO positive and CO, means to say option number 3 is correct answer. Next, uh, question number 144. Delta G for a spontane-, spontaneous process at a constant pressure and temperature. Pressure और टेम्परेचर क्या है जी? कांस्टेंट है और रिएक्शन कैसी है? स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। तो हमेशा ही स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए डेल्टा जी क्या होना चाहिए? नेगेटिव, मीन्स टू से नेगेटिव। अगर ये नेगेटिव है तो डेल्टा जी की वैल्यू क्या होगी? Less than zero. Now option number second is our correct answer. Delta G is less than zero, delta G की वैल्यू क्या होने वाली है? जीरो होने वाली है। Now next question 145, if the radius of the earth becomes 3 time, अगर अर्थ की रेडियस 3 गुना हो जाए then what should be the change in density. तो उसकी डेंसिटी में कितना चेंज होगा? Show that the value of G does not change, जो जी की वैल्यू है वो ना बदले। ठीक है, तो let us check the answer for this. Now हमें पता है जी और कैपिटल जी के बीच में रिलेशनशिप। ठीक है, G is equal to capital G M upon R square. तो हम जी, this is a mass, M is a mass, mass of earth, हम इसे कन्वर्ट कर सकते हैं G is equal to capital G rho into four by three pi R, right. So rho की वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट कर लो, rho is equal to G by four pi R. If R prime is three R, अगर रेडियस में 3 गुना कर दूँ then what is the new density, तो डेंसिटी क्या होगी अर्थ की। नाउ तो रो डैश फॉर्मूला पुट करते हैं, rho dash equal to G by four pi G R prime, R prime की वैल्यू व्हाट, थ्री आर, तो पुट कर दें यहाँ। तो अगर हमने पुट कर दिया तो G four pi, G four pi capital G R, G four pi capital G R, ये क्या है, ऑलरेडी रो है, तो one by three times of the original density. जो न्यू डेंसिटी होगी 1/3 हो जाएगी, उससे कितने जाएगी, 1/3। So answer is density becomes 1/3। तो जो डेंसिटी होगी वो कितनी हो जाएगी, 1/3। So option number 2 is the correct answer for this question. Next, what will be the correct gene expression pathway. जो जीन एक्सप्रेशन पाथवे वो करेक्ट क्या है, फर्स्ट पहले जीन होगा, उसके बाद उसका ट्रांसक्रिप्शन होगा, और उसके बाद मैसेंजर आरएनए आएगा, ट्रांसलेशन करेगा, एड एंड प्रोटीन का सिंथेसिस होगा। ठीक है, so option number second is right answer. ये ट्वेल्थ क्लास का क्वेश्चन है। Next question number 147, the value of carbon resistance is 54 into 10 की power 3 ohm. The percentage tolerance is 5%. What is the colour code for this carbon resistance? इस कार्बन रेजिस्टेंस के लिए कलर कोड क्या होगा? तो आप इसे एक ट्रिक की हेल्प से कर सकते हैं। वो ट्रिक क्या है, लेट अस चेक नाउ। वो ट्रिक है black brown road of your gate became very good when given silver colour. ठीक है, तो नंबर 0 से स्टार्ट करो, 9 तक लिख दो। अगेन 10 की पावर 0 से स्टार्ट करो, 10 की पावर 9 लिखो और 10 की power minus one and minus two. ठीक है, तो ब्लैक कलर 0 के लिए, ब्राउन 1 के लिए, रेड 2 के लिए, ऑरेंज 3 के लिए, येलो 4 के लिए, ग्रीन 5 के लिए एंड देन ब्लू 6 के लिए, वायलेट, अगेन सेवन के लिए। तो इस तरीके से ये कलर्स के हैं। तो हमें दे रखी टॉलरेंस फाइव परसेंट गोल्ड के लिए, ten percent silver and no colour is twenty percent. तो हमें ये वैल्यू दे रखी है, this one, this carbon resistor fifty four into ten के power three ohm plus minus five percent. तो फाइव नंबर है, तो नंबर ये रहा फाइव नंबर, ठीक है। तो फाइव नंबर में कौन सा कलर आ रहा है, ग्रीन। तो हम क्या लिख दें यहाँ, ग्रीन कलर। तो मैंने क्या लिख दिया, green colour. Next four number पे कौन सा, या वाई, योर में वाई, वाई मीन्स उसे येलो कलर। तो हमने क्या लिख दिया, येलो कलर लिख दिया। ये सीरीज है, ऐसे रेजिस्टेंस हमें मिलेंगे वहाँ। टेन के पावर प्लस थ्री, टेन के पावर प्लस थ्री इज दिस, तो ओ फाइव हुआ है टेन के पावर प्लस थ्री में, so O for orange, so colour is orange and tolerance कितनी है, फाइव परसेंट। फाइव परसेंट है तो मीन्स उसे गोल्डन कलर हमें दिखेगा, वहाँ पर गोल्डन बैंड हमें दिखेंगे, मीन्स उसे गोल्डन बैंड यानी कि गोल्ड कलर। तो इसी सीरीज़ में कलर हमें चेक करने हैं, ऑप्शन में मिलेंगे, जो इस सीरीज़ में मिलेंगे वही हमारा क्या हो जाएगा, right answer. So option number two is the correct answer for this resistor, ठीक है। ये कार्बन रजिस्टर का कलर कोड है, पहले होगा green and then yellow and then orange, golden bands, because tolerance five percent है। Next question number one hundred forty eight, urea is excreted by frog adult. Starfish urea excrete नहीं करती, लैंड स्नेल्स भी नहीं एंड हाइड्रा भी नहीं। So our answer is option number one is the right answer. Next question number one hundred forty nine, a metallic rod when placed in a strong magnetic field aligns itself at right angles to the magnetic field. Magnetic field के राइट एंगल अलाइन कर लेती है अपने आप को, then the nature of material is, answer is diamagnetic, ठीक है। तो सिर्फ डायमैग्नेटिक मटेरियल ही ऐसी प्रॉपर्टी बिहेव करते हैं, पैराफेरो नहीं करते। So answer is diamagnetic. Next question number one fifty, ozonolysis of which of the following alkenes, इनमें से कौन से अल्कीन होगी जो मेरे को प्रोडक्ट देगी propane two one and methanal, ठीक है। तो let us check for this reaction. तो हम देख सकते हैं, मैं उल्टा ले लेता हूँ, टू मिथाइल प्रोपीन है मेरे पास, अगर मैं इसका ओजोनोलिसिस करता हूँ तो ये डबल बॉन्ड ब्रेक होगा, ठीक है। और डबल बॉन्ड ब्रेक होने के बाद हम एक ऑक्सीजन यहाँ ऐड कर देते हैं और दूसरा ऑक्सीजन यहाँ ऐड कर देते हैं। दो प्रोडक्ट मिलेंगे मुझे, एसीटोन यानी कि प्रोपेन टू ऑन मिलेगा और दूसरा मिलेगा फॉर्मल्डिहाइड यानी कि मिथेनल मिलेगा, ठीक है। एसीटोन प्रोपेन टू ऑन बोल सकते हो या फिर methanol that is formaldehyde. Means to say इसका रिवर्स आप सोचो, अब अब यहाँ ऑक्सीजन क्या कर दें हम, रिमूव कर दें, इस ऑक्सीजन को रिमूव कर दें, सिमिलरली इस ऑक्सीजन को रिमूव कर दें हम, एंड रिमूव करने के बाद यहीं से ज्वाइन कर दें तो डबल बॉन्ड यहीं आ जाएगा, तो उल्टा, तो मेरा प्रोडक्ट क्या मिलेगा, सॉरी रिएक्टेंट क्या होना चाहिए, two methyl prop one ene या फिर प्रोपीन। तो ऑप्शन में मुझे ये सबस्ट्रेट या फिर रिएक्टेंट मिलेगा, that is right answer. So right answer is two methyl propene. तो लिख के दे रखा है, तो आपको नाम से फॉर्मूला लिखना आना चाहिए, ठीक है।
Guys, uh, today we have completed uh, 150 questions in the six, second part of this video. Video का सेकंड पार्ट है। सो आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव हो गया आपके लिए। सो प्रिपेयर करते रहिएगा अपनी HTET की प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिएगा। Thanks for watching this video. Okay guys, bye bye.